हेलो दोस्तों, टारगेट विद लक्ष्य की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो अब से चैनल पर कक्षा 11 भौतिक विज्ञान की क्लासेज जो है डेली चलाई जाएंगी। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो है शैक्षिक सत्र 2020-21 में जो है विद्यालयों में समय से पढ़ाई न होने के कारण जो है लगभग 30% पाठ्यक्रम जो है वो कम किया जा चुका है। तो इस बार जो है कौन-कौन सी चीज़ें आपकी कम की गई हैं, यानी कि कौन-कौन से टॉपिक जो है कोर्स से हटाए गए हैं, पहले आप वो देख लीजिए, यानी कि कौन-कौन से टॉपिक ऐसे हैं जो आपको नहीं पढ़ना है फिजिक्स में। तो ध्यान दीजिए, जो फिजिक्स फर्स्ट है यानी कि खंड का, इसमें जो पहली इकाई है भौतिक जगत तथा मापन, इसमें ध्यान दीजिए क्या क्या हटाया गया। इसमें हटाया गया भौतिकी कार्यक्षेत्र एवं अंतर्निहित रोमांच, इसके अलावा भौतिक नियमों की प्रकृति और भौतिकी प्रौद्योगिकी एवं समाज, ये टॉपिक जो है हटाए गए हैं। इसके अलावा इकाई नंबर दो यानी कि शुद्ध गतिकी, इसमें ध्यान दीजिए, इसमें निर्देश फ्रेम यानी कि जड़त्वीय व अजड़त्वीय फ्रेम, इसके अलावा सरल रेखा में गति, स्थिति समय ग्राफ, चाल तथा वेग, ये टॉपिक जो है हटाए गए हैं। इसके बाद ध्यान दीजिए इकाई नंबर तीन यानी कि गति के नियम, इसमें ध्यान दीजिए, इसमें बल की सहजानुभूत संकल्पना, इसके अलावा जड़त्व न्यूटन के गति का पहला नियम, संवेग और न्यूटन का गति का दूसरा नियम, इसके अलावा आवेग और न्यूटन के गति का तृतीय नियम, ये टॉपिक यहाँ से हटाए गए हैं। इसके अलावा इकाई नंबर पाँच यानी कि दृढ़ पिंड तथा कणों के निकाय की गति, इसमें ध्यान दीजिए, इसमें समांतर अक्ष तथा लंबवत अक्ष प्रमेयों के प्राकथन तथा इनके अनुप्रयोग हटाए गए हैं। इसके अलावा इकाई नंबर छः यानी कि गुरुत्वाकर्षण, इसमें ध्यान दीजिए, इसमें ग्रहीय गति के केपलर के नियम, इसके अलावा गुरुत्वीय त्वरण, ये सभी टॉपिक जो है फिजिक्स फर्स्ट से हटा दिए गए हैं। इसके अलावा ध्यान दीजिए फिजिक्स सेकंड यानी कि खंड खा, इसमें ध्यान दीजिए जो पहली इकाई है स्थूल द्रव्य के गुण, इसमें ध्यान दीजिए, इसमें प्रत्यास्थ व्यवहार, इसके अलावा अपरूपण, दृढ़ता गुणांक, पायसन अनुपात, प्रत्यास्थ ऊर्जा, उष्मा, ताप, इसके अलावा उष्मा स्थानांतरण, चालन, संवहन, विकिरण, ये सभी टॉपिक जो है पहली इकाई से हटा दिए गए हैं। इसके अलावा इकाई नंबर दो यानी कि उष्मा गतिकी, इसमें ध्यान दीजिए, इसमें उष्मा इंजन प्रशीतित्र ये जो है हटा दिया गया है। इसके अलावा इकाई नंबर फोर ध्यान दीजिए दोलन तथा तरंगे, इसमें जो है मूल विधा तथा गुणवृत्तियाँ तथा डॉपलर प्रभाव, ये टॉपिक हटाए गए हैं। और जो इसमें इकाई नंबर तीन है इससे कोई भी टॉपिक जो है आपका हटाया नहीं गया है। यानी कि फिजिक्स का जो पहला खंड है इसमें टोटल छः इकाइयाँ हैं। तो ध्यान दीजिए जो पहली इकाई है भौतिक जगत तथा मापन, इससे टोटल दो अंक का आएगा, यानी कि सबसे कम जो है इसी इकाई से आता है। बाकी इसके अलावा ध्यान दीजिए जो दूसरी इकाई है इससे छः अंक आएगा, तीसरी इकाई से सात अंक आएगा, चौथी इकाई से भी सात अंक आएगा, इसके बाद पांचवी इकाई से सात अंक आएगा और छठवीं इकाई से जो है छः अंक का आएगा। यानी कि टोटल जो इससे पेपर आएगा वो पैंतीस अंक का होगा।
इसके अलावा जो दूसरा खंड है इसमें ध्यान दीजिए टोटल चार इकाइयाँ हैं। पहली इकाई से दस अंक आएगा, दूसरी इकाई से नौ अंक आएगा और तीसरी इकाई से छः अंक आएगा और चौथी इकाई से भी दस अंक आएगा। यानी कि टोटल इससे भी कितना होगा, पैंतीस मार्क्स का। यानी कि टोटल जो आपका लिखित पेपर होगा वो सत्तर अंकों का होगा। इसके अलावा तीस अंक का जो है प्रयोगात्मक कार्य होगा। अब ध्यान दीजिए आपके कोर्स में कौन-कौन से प्रयोग उपस्थित हैं, यानी कि कौन-कौन से प्रयोग आपको करने हैं। तो इसमें ध्यान दीजिए जो पहला खंड है उसमें ध्यान दीजिए टोटल दस प्रयोग हैं। पहला आपका है वर्नियर कैलिपर्स की सहायता से किसी छोटी गोली या फिर बेलनाकार वस्तु का व्यास ज्ञात करना। इसके अलावा दूसरा है स्क्रूगेज की सहायता से दिए गए तार का व्यास ज्ञात करना। तीसरा इसमें है सदिशों के समांतर चतुर्भुज नियम के उपयोग द्वारा दी गई वस्तु का भार ज्ञात करना। इसके अलावा चौथा इसमें है सरल लोलक का उपयोग करें, एल टी तथा एल टी स्क्वायर ग्राफ खींचना तथा उचित ग्राफ का उपयोग करके सेकेंडरी लोलक की प्रभावी लंबाई ज्ञात करना। इसके अलावा पांचवा है गोलाई मापी की सहायता से किसी गोलीय तल की वक्रता त्रिज्या ज्ञात करना। छठवां इसमें है सरल लोलक द्वारा गुरुत्वीय त्वरण जी का मान ज्ञात करना। इसके अलावा सातवां है इसमें गुटके तथा क्षैतिज पृष्ठ के बीच घर्षण गुणांक ज्ञात करने के लिए सीमांत घर्षण तथा अभिलंब प्रतिक्रिया के बीच संबंध का अध्ययन करना तथा घर्षण गुणांक ज्ञात करना। इसके अलावा इसमें आठवां है दिए गए तार के पदार्थ का यंग प्रत्यास्था गुणांक ज्ञात करना। इसके अलावा है सरल के उपकरण की सहायता से इसमें दिया गया है अगला लोड विस्तार ग्राफ खींचकर किसी कुंडलिनी कमानी का बल स्थिरांक ज्ञात करना। इसके अलावा दसवां है इसमें कोशिकीय उन्नयन विधि द्वारा जल का पृष्ठ तनाव ज्ञात करना। इसके बाद फिजिक्स सेकंड में ध्यान दीजिए, इसमें दिया गया है शीतलन वक्र खींचकर किसी तप्त वस्तु के ताप तथा समय के बीच संबंध का अध्ययन करना। इसके बाद अगला है मिश्रण विधि द्वारा किसी दिए गए ठोस द्रव की विशिष्ट उष्मा तथा धारिता ज्ञात करना। इसके अलावा स्वरमापी का उपयोग करके नियत तनाव पर किसी दिए गए तार की लंबाई ई तथा आवृत्ति एच के बीच जो है संबंध का अध्ययन करना। इसके अलावा अगला इसी में है स्वरमापी का उपयोग करके नियत आवृत्ति के लिए किसी दिए गए तार की लंबाई तथा तनाव टी के बीच जो है संबंध का अध्ययन करना। ध्यान दीजिए इसमें जो दिया गया था इसमें एम एवं जो है वन अपान ई के मध्य ग्राफ था और यहाँ पर जो ग्राफ होगा वो ई स्क्वायर तथा टी के मध्य ग्राफ होगा। इसमें ध्यान दीजिए अगला है अनुनाद नली का उपयोग करके दो अनुनाद स्थितियों द्वारा कक्ष ताप पर वायु में ध्वनि की चाल ज्ञात करना। इसके बाद अगला है इसमें पी तथा वी, इसके अलावा पी तथा वन अपान वी के बीच जो है ग्राफ खींचकर नियत ताप पर वायु के नमूने के लिए दाब के साथ आयतन में परिवर्तन का अध्ययन करना। इसके अलावा किसी दी गई गोल वस्तु का सीमांत वेग माप कर दिए गए श्यान द्रव का श्यानता गुणांक ज्ञात करना। इसके अलावा है न्यूटन के शीतलन नियम का सत्यापन।
इसके बाद स्प्रिंग के लिए भार तथा लंबाई में वृद्धि के बीच जो है वक्र खींचकर बल नियतांक ज्ञात करना। इसके अलावा स्वर मापी की सहायता से किसी दिए गए स्वरित्र की आवृत्ति ज्ञात करना। और इसमें बीसवां है अनुनाद नली का उपयोग करके किए गए दो स्वरित्रों की आवृत्तियों की तुलना करना तथा अंत्य संशोधन ज्ञात करना। तो ये सभी प्रयोग जो है आपको करने होंगे। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।